नेक्स्ट क्वेश्चन है the efficiency of an ideal heat gas, ideal heat engine working between the freezing point and the boiling, uh, boiling point of water is, option है 26.8 या फिर 20% या फिर 625 या फिर 12.5। नाउ, uh, बहुत ही आसान सवाल है, ये बात अपने को पता है कि आपका कोई भी एफिशिएंसी जो होती है, uh, हीट इंजन की, उसको हम लिखते हैं 1, uh, माइनस अपना हीट इंजन की एफिशिएंसी, इसको हम लिखते हैं T two divided by T one. Now यहाँ पे अपने को टी वन और टी टू डायरेक्टली वैल्यू ना देके अपने को हिंट दे रखा है, तो टी वन हो गया आपका freezing point. freezing point मतलब जहाँ पे आपका वाटर फ्रीज हो जाता है, यानी कि होएगा 0 डिग्री सेंटीग्रेड या फिर इसको लिख सकते हैं 273 केल्विन। और टी टू है आपका boiling point यानी कि 100 डिग्री सेंटीग्रेड, अ, या फिर 373 केल्विन, राइट। सो आपकी एफिशिएंसी हो गई one minus two seventy three divide by, uh, divide by, uh, three, uh, seventy three multiplied by hundred. अच्छा, यहाँ पे परसेंटेज के लिए 100 भी करेंगे, ठीक है। इसको ऊपर लेके आएंगे, three seventy three minus two seventy three hundred बचेगा, तो आपका नीटा आ गया 100 डिवाइडेड बाय 373%, ये आपका आंसर हो जाएगा। ना इसको जब हम कैलकुलेट करेंगे तो इसकी वैल्यू लगभग जो आती है, अच्छा इसको कैलकुलेट करने के लिए इजी तरीका बताता हूँ। अगर इसको वन बाय फोर हंड्रेड आप अज्यूम करेंगे तो इसकी वैल्यू आएगी लगभग 25%, ठीक है। अब क्योंकि 400 से थोड़ा छोटा है तो इसकी वैल्यू 25% से थोड़ी सी ज़्यादा आ जाएगी। सो यहाँ पे आपका नीटा जो है वो आपका 26.8% जो आपको ऑप्शन नंबर ए दे रखा है, that would be the right answer. अगर कोई और क्लोज ऑप्शन होता, अगर यहाँ पे 26 पॉइंट के साथ साथ 28, 29 भी लिखे होते, तब हमें एग्जैक्ट कैलकुलेशन करनी पड़ती, पर यहाँ पे इस अप्रॉक्सीमेशन से अपना राइट आंसर आ जाएगा।